Rewari में टिड्डियों का आतंक लगातार बढ़ता जा रहा है। पिछले तीन दिनों से राजस्थान और हरियाणा के बॉर्डर पर टिड्डी दल मंडरा रहा है और शनिवार को बावल क्षेत्र के काफ़ी गांव में टिड्डियों ने भारी नुकसान पहुंचाया है और आज रात भी टिड्डी दल कोसली हलके के गांव गुगोड़, मलेशियावास और इससे लगते हुए दूसरे गांव में पहुंचा है, जहां रात भर टिड्डी दल रहा और साथ ही जिला प्रशासन की तरफ से, स्थानीय लोगों की तरफ से टिड्डियों को भगाने का, टिड्डियों को मारने का प्रयास किया गया। दमकल विभाग की गाड़ियां, कृषि विभाग के अधिकारी और जो प्रशासनिक अधिकारी और हैं वो सभी रात भर मौके पर मौजूद रहे और टिड्डियों को मारने के लिए लगातार कोशिशें करते रहे। जिला प्रशासन ने दावा भी किया है कि बड़ी संख्या में टिड्डियों को मार गिराया गया है और साथ ही ये कहा है कि अभी आने वाले दिनों में अभी टिड्डियों का खतरा टला नहीं है, क्योंकि जो टिड्डी दल है वो हवा के रुख के साथ में कभी राजस्थान चला जा रहा है तो कभी वापसी हरियाणा आ जा रहा है। पिछले तीन दिनों से लगातार जिला प्रशासन अलर्ट है। पहले भी आपने देखा कि लगभग दस दिनों के भीतर ये तीसरा बड़ा हमला रेवाड़ी में टिड्डियों का है। पहले जो टिड्डी दल है वो झुंझुनू से, राजस्थान से झुंझुनू नारनौल होते हुए जाटसाना पहुंचा था और जाटसाना रात में टिड्डी रुकी थी। उस समय कृषि मंत्री जेपी दलाल भी मौके पर पहुंचे थे और मौके का मुआयना किया था। साथ ही उसके बाद में बावल हलके के जो गांव है, जैसे झाबुआ और प्राणपुरा, उसके आसपास जो पास लगते गांव हैं, वहां टिड्डियों ने डेरा जमाया था और भारी नुकसान पहुंचाया था। हालांकि उस समय दो घंटे लगभग उस इलाके में टिड्डी दल रहा था, जिसके बाद हवा के रुख के साथ में टिड्डी दल राजस्थान में प्रवेश कर गया था। और अब पिछले तीन दिनों से जो टिड्डी दल है वो कभी हरियाणा में तो कभी राजस्थान में आ जा रहा है और लगातार जिला प्रशासन की, स्थानीय लोगों की, खास तौर पर किसानों की चिंता बढ़ा रहा है। और अभी भी यही हाल है कि जो टिड्डी दल है वो लगातार रेवाड़ी के आसपास जो लगते क्षेत्र हैं उसमें लगातार सक्रिय है और लगातार किसानों को ये चिंता है कि कहीं टिड्डी दल और भारी नुकसान किसानों को ना पहुंचा दे। तो लगातार टिड्डियों को मारने के लिए जिला प्रशासन प्रयास कर रहा है, दवाइयों का छिड़काव कर रहा है और साथ ही किसानों से भी अपील कर रहा है कि जागरूक बने और जैसे ही उन्हें लगे कि टिड्डी दल उनके खेत में आ रहा है तो तुरंत खेतों में पहुंचे, रखवाली करे, ढोल नगाड़े बजाए, थालियां बजाए, ताकि टिड्डियों को भगाया जा सके और नुकसान कम से कम हो।